नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। जेआरएफ hindi 2021 की तैयारियों के अंतर्गत साहित्यशास्त्र इकाई तीन हम पढ़ रहे हैं और इसमें हमने लगभग अपने आठ लेक्चर्स इससे पहले कंप्लीट कर लिए हैं, जिसमें हमने प्रमुख आपके संस्कृत के जो आचार्य हुए हैं उन्होंने काव्य हेतु, काव्य लक्षण और काव्य प्रयोजनों के संदर्भ में कौन-कौन सी चीज़ें कही हैं, ये सारी चीज़ें हम इससे पहले विस्तार से discuss कर चुके हैं। और साथ ही साथ हमारा जो इससे पहले के जो दो लेक्चर रहे हैं उसमें हमने Ras sampraday के बारे में पढ़ा था, जो रस के प्रतिष्ठापक कौन है, रस के संबंध में अलग-अलग विद्वानों के अलग-अलग मत हैं, रस को किसने आत्मा माना है। और दूसरा जो हमारा चैप्टर, चैप्टर था इसके बाद, या दूसरा जो लेक्चर था जो ठीक इससे पहले हमने किया था, उसमें हमने कौन सी चीज़ पढ़ी थी कि रस के कितने भेद हैं। तो ये चीज़ें हमने विस्तार से पढ़ ली थी। अगर आपने अभी तक इन लेक्चर्स को नहीं देखा है या आप फिर जानना चाहते हैं कि क्या-क्या चीज़ें महत्वपूर्ण हैं इकाई तीन साहित्यशास्त्र के अंतर्गत, तो आप एक बार इकाई तीन जो हमारी प्लेलिस्ट बनी है उसको देख सकते हैं, वहाँ पर हमने इन चीज़ों को discuss कर लिया है। आज हम इसका जो नाइन्थ पार्ट है वो लेके आए हैं, जिसमें हम रस निष्पत्ति के बारे में पढ़ेंगे। तो रस निष्पत्ति यूजीसी नेट की परीक्षा के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक है, यहाँ से प्रश्न बनने की संभावना अक्सर रहती है। अगर आप प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखेंगे तो बहुत सारे प्रश्न जो आपको रस निष्पत्ति से मिले मिलेंगे जो पूछे गए हैं। हालांकि कॉमन से प्रश्न पूछे जाते हैं, ऐसे कौन-कौन से प्रश्न हैं जो यहाँ से बनने की संभावना रहती है और कई बार क्या हर बार ही ये पूछा जाता है, तो बहुत ज़्यादा संभावनाएं इसको गलत करने की हमारे पास नहीं रहती हैं। तो चलिए देख लेते हैं कि कौन सा प्रश्न बन सकता है, या फिर सबसे पहले हम रस निष्पत्ति के बारे में जान लेते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले हम रस निष्पत्ति के बारे में जानेंगे। तो देखिए, रस का विवेचन रस निष्पत्ति से ही आरंभ होता है। तो देखिए, ये तो सिंपल सी बात है कि जब हम रस के विवेचन की बात करेंगे तो उसका आरंभ कहाँ से माना जाएगा, रस निष्पत्ति या उसकी उत्पत्ति से ही माना जाएगा। ठीक है, तो जब विभावादि रसांगों से जागृत और पुष्ट होकर स्थायी भाव रस रूप में प्रकट होते हैं तब सहृदय को आनंद प्रदान करते हैं। तो देखिए क्या कह रहे हैं कि जो आपके विभावादि, विभाव हमने पहले पढ़े थे, विभाव क्या होता है, आपके जो स्थायी भावों को जागृत करने वाले कारण होते हैं उन्हें क्या कहा जाता है, विभाव कहा जाता है। जैसे आपका व्यक्ति या जो परिस्थितियां हो गई, ऐसी परिस्थितियां जिनके कारण हमारे मन में क्या हो, कुछ विचार उठे या फिर हम, हम सोचने पे मजबूर हो जाएं, तो मतलब वही क्या आपका विभावादि रसांगों से जागृत और पुष्ट होकर जो स्थायी भाव है वो रस रूप में प्रकट होते हैं। ठीक है, तो तब सहृदय को आनंद प्रदान करते हैं। यह रस रूप में स्थायी भावों का जागृत होना ही क्या है, रस निष्पत्ति है। तो देखिए, आपने कोई नाटक देखा, उस नाटक को देखने के बाद आपके मन में आनंद आया है ना, वही आनंद क्या है, उसी को ही इन्होंने नाम दिया कि वो रस निष्पत्ति है, कि आप में रस का परिपाक हुआ, आनंद का परिपाक हुआ। ठीक है, तो ये आपका Ras nishpatti. तो देखिए रस के वर्णन में निष्पत्ति शब्द का प्रथम प्रयोग भरत मुनि के रससूत्र में मिलता है। तो हो सकता है इस प्रश्न को पूछा जाए तो आप इसको नोट डाउन कर सकते हैं कि Ras nishpatti शब्द का जो है पहला प्रयोग कहाँ पर मिलता है, भरत मुनि के रससूत्र में मिलता है। तो भरत मुनि का जो रससूत्र कौन सा है, ये है देखिए विभावानुभाव व्यभिचारी संयोगाद Ras nishpatti. तो यहाँ पर हम मेनली दो चीज़ें देखेंगे जो आपकी ये परिभाषा जो भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र के अंतर्गत रससूत्र में दी हुई है। तो देखिए इसमें दो शब्द हैं, जैसे आपके संयोग और दूसरा आपका निष्पत्ति। तो इन दो शब्दों का अर्थ क्या है, एक तरीके से कहते हैं कि अस्पष्ट है कि इसमें क्या मतलब है इनका। तो जो आपके बाद के आचार्य हुए हैं तो इन्होंने क्या किया है, इन्हीं दो शब्दों की व्याख्याएं प्रस्तुत की है और बहुत सारी व्याख्याएं हम देखते हैं कि दी हैं जो परवर्ती आचार्य हुए हैं संस्कृत के, कि इन्होंने ज़्यादा इसको स्पष्ट करने की कोशिश की है कि Ras nishpatti के संदर्भ में जो आपका इस सूत्र में जो ये भरत मुनि का सूत्र है, इसमें जो ये दो शब्द हैं इनका अर्थ आखिर में क्या है। अलग-अलग विद्वानों ने अलग-अलग तरीके से इसको व्याख्यायित करने की कोशिश की है, लेकिन मेनली जो आपका साहित्यशास्त्र या Kavyashastr या फिर यूं कहें कि संस्कृत Kavyashastr के अंतर्गत जो चार मत महत्वपूर्ण माने जाते हैं, भट्टलोलट, शंकुक और आपके जो भटनायक अभिनव गुप्त, इन चार लोगों के जो मत हैं उनको ही ज़्यादा प्रमुखता दी जाती है। तो इसके अलावा और लोगों ने भी इसको व्याख्यायित करने की कोशिश भले ही की है, लेकिन वो इतनी ज़्यादा महत्वता नहीं रखते हैं। तो चलिए अब हम देख लेते हैं कि क्या-क्या ये चार विद्वान मानते हैं। तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, पंडित राज जगन्नाथ ने संयोग और निष्पत्ति शब्द के व्याख्याकारों के ग्यारह मतों का उल्लेख किया है। तो देखिए हो सकता है इस तरीके से प्रश्न पूछा जाए कि आपका संयोग और निष्पत्ति शब्द के व्याख्याकारों के ग्यारह मतों का उल्लेख किसने किया है, तो ये होगा आपका पंडित राज जगन्नाथ। और पंडित राज जगन्नाथ की बहुत ही प्रसिद्ध रचना है, वो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। आगे देखिए, लेकिन इनमें केवल चार को ही प्रमुख माना जाता है। तो जैसे कि मैंने पहले ही आपको कह दिया था कि इनमें से जो प्रमुख माना जाता है वो किसको माना जाता है, चार आपके जो मत हैं या चार जो महत्वपूर्ण आचार्य हुए हैं उनको ही माना जाता है। तो सबसे पहला इसमें जो मत माना जाता है देखिए उत्पत्तिवाद। तो उत्पत्तिवाद या फिर इसको आरोपवाद के नाम से भी जाना जाता है और जिसके प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, भट्ट लोलट माने जाते हैं। और इनका जो दर्शन था देखिए ये था मीमांसा दर्शन। ठीक है, तो कई बार हो सकता है इस तरीके से पूछा जाए, इनको मिलान के लिए ही दिए जाए कि आपको इनके दर्शनों के साथ इनका मिलान करना है, तो आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। आगे हम विस्तार से देखेंगे कि उत्पत्तिवाद आरोपवाद क्या है, है ना, तो ये हम आगे देखेंगे। यहाँ पर मेनली हम देख रहे हैं कि कौन से चार वो महत्वपूर्ण आपके मत हैं या महत्वपूर्ण जो आचार्य हुए हैं जिनकी व्याख्या को क्या माना जाता है, ज़्यादा तवज्जो दी जाती है। ठीक है, दूसरे हैं देखिए अनुमितिवाद। तो अनुमितिवाद के प्रवर्तक जो माने जाते हैं ये श्री शंकुक को माना जाता है और इनका जो दर्शन था देखिए न्याय दर्शन, जो चित्र तुरंग न्याय है, ठीक है। तो चित्र तुरंग न्याय क्या है ये भी हम आगे विस्तार से देखेंगे, ठीक है। तो इनका क्या था, न्याय दर्शन इनका माना जाता है। भुक्तिवाद या फिर भोगवाद, तो इसके प्रवर्तक भट्टनायक को माना जाता है और सांख्य दर्शन माना जाता है इनका जो दार्शनिक मत है भट्टनायक का, ठीक है। आखिरी है अभिव्यक्तिवाद, तो अभिव्यक्तिवाद के संस्थापक या इसके प्रतिष्ठापक कौन हैं, अभिनव गुप्त हैं और इनका जो दार्शनिक मत है ये था शैव दर्शन। तो ये जो चार महत्वपूर्ण नाम हैं ये ज़्यादातर महत्व रखते हैं आपके Ras nishpatti के संबंध में, कि इन्होंने Ras nishpatti के संबंध में ये ये आपके वाद दिए हुए हैं। चलिए अब हम इनको विस्तार से जान लेते हैं। सबसे पहले देखिए Ras nishpatti के संदर्भ में यहाँ पर एक बार फिर से हम इसको देख लेते हैं कि इनमें जो संयोग और आपका दूसरी जो चीज़ आई हुई है इसमें रस की जो अवस्थिति होती है वो किस में होती है और कौन से आचार्य हुए हैं वो तो हमने पहले ही देख लिए। जो संयोग और निष्पत्ति का अर्थ क्या है ये हम चीज़ देख लेते हैं और साथ ही साथ जो रस की अवस्थिति, अवस्थिति मतलब कि रस किसमें रहता है, ये चीज़ हम जानने की अब कोशिश करते हैं। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले जो भट्ट लोलट हैं तो उन्होंने क्या माना है संयोग का अर्थ, जो भरत मुनि के नाट्यशास्त्र में संयोगाद Ras nishpatti दिया गया है, संयोग और निष्पत्ति। तो यहाँ पर ये संयोग का अर्थ क्या समझते हैं, उत्पाद्य और उत्पादक का संबंध। तो ये उत्पाद्य उत्पादक क्या है ये भी हम आगे पढ़ेंगे इसको विस्तार से। सिंपली अभी आपने इसको ही याद रखना है। आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हैं या फिर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करके हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ सीधे जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हम आपको इसका जो पीडीएफ है वो फ्री ऑफ कॉस्ट मुहैया करवाते हैं। और इसके साथ ही साथ जो चीज़ मैं यहाँ पर आपको पढ़ा रहा हूँ इससे रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं, कोई जो कि चीज़ें हमसे कई बार छूट जाती हैं तो उनको हम क्विज़ के ज़रिए पूरा करने की कोशिश करते हैं। तो आप क्विज़ देने के लिए भी हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं। बहुत सारे प्रश्नों के माध्यम से हम वहाँ पर बहुत चीज़ें discuss करते रहते हैं। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप उसको उसके ऊपर क्लिक करके ज्वाइन हो सकते हैं हमारे टेलीग्राम ग्रुप के साथ भी। आगे है देखिए कि जो निष्पत्ति शब्द आया है भरत मुनि के नाट्यशास्त्र की, भरत मुनि के जो रस सूत्र में जो व्याख्या है, है ना, Ras nishpatti के संदर्भ में, तो उसमें ये है आपका उत्पत्ति। तो निष्पत्ति का मतलब क्या है इनका कि उत्पत्ति, ठीक है। फिर रस की जो अवस्थिति है या रस कहाँ पर पाया जाता है वो है अनुकार्य में या फिर राम में, ठीक है। ये मानते हैं कि जो रस की अवस्थिति होती है वो किस में है, अनुकार्य में है या राम में है। तो देखिए ये अनुकार्य आपको समझना पहले बहुत ज़रूरी है। देखिए अनुकार्य और अनुकर्ता आप देख रहे होंगे नीचे कि नट में, तो ये Kavyashastr की एक परिभाषिक शब्दावली मानी जाती है। जैसे अनुकार्य से मतलब होता है उस, जैसे आपका कोई पौराणिक या ऐतिहासिक जो पात्र है, ठीक है, जैसे आप राम को ले सकते हैं, ठीक है, या कृष्ण को ले सकते हैं। ये क्या है, ये ऐतिहासिक आपके या पौराणिक पात्र हैं और जिनका अभिनय हम आज की डेट में करते हैं या फिर जो अभिनय करता है उसको क्या कहते हैं, अनुकर्ता कहते हैं या नट कहते हैं। तो दो चीज़ें देखिए, एक आपका अनुकार्य है, दूसरा आपका अनुकर्ता है। तो ये Kavyashastr की परिभाषिक शब्दावली के अंतर्गत माना जाता है। तो यहाँ पर देखिए, ये जो आपके भट्ट लोलट हुए हैं, ये क्या मानते हैं कि जो रस की अवस्थिति होती है वो कहाँ पर होती है, वो अनुकार्य में होती है, या जो राम है, जो वास्तविक है, उसमें ही रस की अवस्थिति होती है। ठीक है, दूसरे आते हैं श्री शंकुक। तो श्री शंकुक का जो मत है देखिए वो कौन कौन सा था, ये हमने पहले ही पढ़ लिया था, अनुमितिवाद। ठीक है, तो इन्होंने अनुमितिवाद की क्या की थी, स्थापना की थी। और यहाँ पर ये संयोग का अर्थ क्या मानते हैं, देखिए अनुमाप्य और अनुमापक मानते हैं। ठीक है, तो क्या माना इन्होंने, अनुमाप्य अनुमापक, और निष्पत्ति का अर्थ ये मानते हैं अनुमति। तो इसीलिए इनका जो आपका विचार है या जो दार्शनिक जो सिद्धांत है इनका, वो क्या माना जाता है, वो अनुमितिवाद माना जाता है। और दर्शन क्या था इनका, न्याय दर्शन था। तो ये रस की अवस्थिति किसमें मानते हैं, ये मानते हैं कि अनुकर्ता में होती है, नट में होती है, जो उस नाटक को कर रहा है। ठीक है, तो आप काव्य भी ले सकते हैं, श्रव्य काव्य और दृश्य काव्य, जो दो चीज़ें होती हैं। यहाँ पर हम दृश्य काव्य के ज़रिए ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ पाएंगे कि आपकी जो रस की अवस्थिति है वो किसमें, नाट नाटक के जो कैरेक्टर होते हैं उनमें होती है। ठीक है, लेकिन जो भट्टलोलट मानते हैं, ये मानते हैं कि जो राम आदि में है ये पाई जाती है, जो वास्तविक है। नेक्स्ट है देखिए कि जो भटनायक है, भटनायक क्या मानते हैं संयोग का अर्थ, ये मानते हैं भोज्य भोजक। तो देखिए प्रश्न पूछा जाता है ये कई बार कि भोज्य भोजक जो आपका संबंध है, संयोग का अर्थ किसने बताया है। ठीक है, तो भोज्य भोजक संबंध माना है, ये माना है आपके जो भटनायक हैं। और भटनायक का बहुत ही महत्वपूर्ण जो इनका साधारणीकरण का सिद्धांत है, ये कई बार परीक्षा में पूछा जाता है। आगे हम विस्तार से अगला लेक्चर जो हमारा होगा पूरा का पूरा साधारणीकरण के ऊपर ही रहेगा। तो यहाँ पर मेनली हमने याद ये रखना है कि भोज्य भोजक संबंध किसने माना है, ये माना है आपके जो भटनायक हुए हैं उन्होंने। और इनका जो व्याख्या इन्होंने की थी, देखिए किसकी, आपका जो सिद्धांत है इनका, उसको माना जाता है भुक्तिवाद या भोगवाद। तो निष्पत्ति का अर्थ इन्होंने क्या माना है, भुक्ति माना है, इसीलिए उस सिद्धांत को क्या नाम दिया, भुक्तिवाद नाम दिया। और ये कहते हैं कि जो दर्शक होते हैं उसमें ही रस की अवस्थिति होती है, कि रस का जब साधारणीकरण हो जाता है वो किसके जरिए होता है, दर्शकों के द्वारा होता है, कि दर्शक को ही रस की अनुभूति होती है जब आपका नट जो है वो नाटक कर रहा होता है, अभिनय कर रहा होता है, उस वक्त जो आपका दर्शक है या जो सहृदय है वो उसको क्या करता है, आत्मसात करता है और उसको रस की अनुभूति वो खुद अनुभव करता है। तो इसलिए ये मानते हैं कि रस की अवस्थिति किसमें होती है, प्रेक्षक में होती है। अगले जो आपके आखिरी चौथे जो महत्वपूर्ण हुए हैं देखिए आचार्य, वो हैं अभिनव गुप्त। तो ये मानते हैं संयोग का अर्थ व्यंग्य और व्यंजक का, और तो आगे इनकी जो निष्पत्ति का अर्थ इन्होंने माना है वो माना है अभिव्यक्ति। ठीक है, तो इन्होंने क्या माना है कि आपका जो रस की अवस्थिति होती है सामाजिक में या फिर सहृदय में होती है। ठीक है, तो ये है आपका पूरा का पूरा Ras nishpatti में आपके संयोग और निष्पत्ति के अर्थ और साथ ही साथ रस की अवस्थिति किस विद्वान ने किसमें मानी है। तो ये वाली आपके लिए जो स्लाइड है ये बहुत ही महत्वपूर्ण मानी जा सकती है। चलिए अब हम आगे देख लेते हैं विस्तार से भट्टलोलट का उत्पत्तिवाद सबसे पहले। तो देखिए भट्टलोलट भरत मुनि के रससूत्र के प्रथम व्याख्याकार माने जाते हैं। तो पहली ही लाइन, पहला ही प्रश्न कई बार ये पूछा गया है यूजीसी नेट की परीक्षा में, और इसके साथ ही साथ हिंदी से रिलेटेड कोई भी अन्य अगर परीक्षा हुई हो तो वहां पर भी इस प्रश्न को पूछा गया है बहुत बार कि रससूत्र के प्रथम व्याख्याकार किसको माना जाता है। तो ये है भट्टलोलट। ये निष्पत्ति का अर्थ उत्पत्ति मानते हैं और इसी के चलते इनके सिद्धांत को क्या नाम दिया गया है, उत्पत्तिवाद नाम दिया गया है। तो ये चीज़ आपने याद रखना है कि इन्होंने क्या किया है, इन्हीं के सिद्धांत को क्या कहा जाता है, उत्पत्तिवाद कहा जाता है। तो देखिए पहले व्याख्याकार तो ये हैं, लेकिन इनका जो ग्रंथ है वो अभी तक उपलब्ध नहीं होता है, या यूं कहें कि वो अप्राप्य ही है। लेकिन इनका जो मत है देखिए वो हमें कहाँ पर मिलता है, जहाँ पर इसकी व्याख्या की गई है ज़्यादा। तो आपका एक तो अभिनव गुप्त का जो अभिनव भारती है उस ग्रंथ में इसकी व्याख्या मिलती है। दूसरा आपका जो मम्मट का काव्य प्रकाश है वहाँ पर भी आप देखेंगे कि आपका जो भट्टलोलट का ग्रंथ, सॉरी जो भट्टलोलट का जो ये सिद्धांत है इसको वहाँ पर एक तरीके से व्याख्यायित किया गया है आपके दो रचनाओं में। कौन कौन सी हैं, मम्मट की काव्य प्रकाश और अभिनव भारती जो अभिनव गुप्त की रचना है। ठीक है, तो वहाँ पर इनको स्थान दिया गया है कि इस संबंध में इन्होंने वहाँ पर चीज़ें कही हैं। तो देखिए भट्टलोलट मानते क्या हैं, तो इनका मानना यह है कि विभावादि का स्थायी भाव से जो संयोग है, ठीक है, उससे रस निष्पत्ति होती है। तो विभावादि, विभाव मैंने पहले ही आपको बता दिया है आज के लेक्चर में भी, और लगातार जब से हम रस के बारे में पढ़ रहे हैं वहाँ से मैं आपको बताता आया हूँ, तो आपको इस चीज़ को समझने में अब ज़्यादा दिक्कत नहीं होनी चाहिए। तो देखिए विभावादि में विभाव स्थायी रूप, विभावादि का स्थायी भाव से जो संयोग है उससे रस निष्पत्ति होती है। तो देखिए ये क्या मानते हैं कि जो विभावादि हैं, मतलब जो कारण हैं, उनसे जो स्थायी भाव का जो संयोग माना जाता है उससे ही रस का आविर्भाव माना जाता है या रस की निष्पत्ति मानी जाती है। विभावादि में से विभाव स्थायी रूप चित्तवृत्ति की उत्पत्ति के कारण होते हैं। तो किसके कारण होते हैं ये? स्थायी रूप की जो चित्तवृत्ति की उत्पत्ति के कारण होते हैं। अतः विभाव अनुभाव से, अनुभाव आदि से परिपुष्ट या उपचित जिसको कहते हैं किया हुआ स्थायी भाव ही रस है। तो देखिए कौन सा है, विभाव, अनुभाव और इनसे जो मिलकर बनता है आपका स्थायी भाव ही रस माना जाता है, आपका जो Ras nishpatti मानी जाती है। ठीक है, विभाव, अनुभाव और स्थायी भाव, इनसे ये मानते हैं कि ये रस की निष्पत्ति होती है। आगे देखिए ये क्या लिखते हैं कि भट्टलोल्लट के अनुसार रस मूलतः वास्तविक, ऐतिहासिक, पौराणिक चरित्र अनुकार्य राम आदि में ही होता है। तो ये चीज़ मैंने आपको पहले ही बता दी थी जब हम पीछे देख रहे थे संयोग और निष्पत्ति के अर्थ में, तो वहाँ पर ये मानते हैं कि आपका जो रस है वो कहाँ पर होता है, ऐतिहासिक और पौराणिक जो चरित्र हैं, जैसे आपका अनुकार्य हो गया राम, ठीक है, जैसे राम का उदाहरण दिया था या फिर कृष्ण दिया था, आपके जो भी ऐतिहासिक पात्र रहे हैं, तो ये मानते हैं कि रस का मूलतः वास्तविक और ऐतिहासिक क्या है, रस जो है उन्हीं में ही होता है। किंतु दर्शक अभिनेता जो होते हैं, जो अनुकर्ता, नट के माध्यम, नट के अभिनय के कारण उन्हें ही वास्तविक राम आदि समझकर उनमें रस का आरोप करते हैं। वो क्या कहते हैं, वैसे तो रस किसमें होता है, वास्तविक जो राम है उसमें माना जाता है कि उसमें है, लेकिन आगे ये कहते हैं कि जो दर्शक होते हैं वो क्या समझते हैं, वो जो अभिनय कर रहा होता है या जो हीरो है उसको ही मानने लग जाते हैं कि वही क्या है, राम है वह या वही कृष्ण है, और वास्तविक राम आदि समझकर वो क्या कर देते हैं, उस पर ही राम का आरोपण करते हैं कि यही राम है। तो इस आरोप करने की बात को ही इन्होंने क्या माना है, आरोपवाद माना गया है, या फिर उत्पत्ति वो मानते हैं कि उसमें ही उस चीज़ की उत्पत्ति है, तो इसलिए उसको उत्पत्तिवाद या आरोपवाद कहा जाता है। ये चीज़ यहाँ पर क्लियर कर देनी है आपने। तो देखिए आगे है स्थायी भाव का विभाव के साथ। तो हमने पहली बात की, स्थायी भाव जब अन्य भावों विभावों के साथ होता है तो उससे ही Ras nishpatti होती है। ठीक है, तो स्थायी भाव जब विभाव के साथ मिलकर कौन सा संबंध बनाता है, देखिए उत्पाद्य उत्पादक संबंध, दूसरा जब अनुभाव के साथ मिलता है तो गम्य गमक संबंध, और तीसरा संचारी भाव के साथ कौन सा संबंध बनाता है, पोष्य पोषक संबंध बनाता है। तो ये तीन संबंध आपने याद रखने हैं। किसने बताए हैं, ये बताए हैं भट्ट लोल्लट ने। देखिए अगर तो स्थायी भाव किससे मिले, विभाव के साथ मिले, तब हो जाएगा आपका उत्पाद्य उत्पादक संबंध। अगर अनुभाव के साथ मिले तब हो जाएगा गम्य गमक संबंध। और तीसरा आपका जो स्थायी भाव मिलेगा संचारी भाव से, या फिर इनको व्यभिचारी भाव भी कहते हैं, जिनकी संख्या तैंतीस मानी गई है। ठीक है, कुछ एक विद्वान इनके चौंतीस भी संख्या मानते हैं, देव और आपका भानुदत्त जो हमने पहले भी पढ़ लिया था। ठीक है, तो छल को मानते थे वो एक्स्ट्रा जो आपका संचारी भाव है। तो यहाँ पर अगर संचारी भाव स्थायी भाव के साथ मिले तो उसको कहते हैं पोष्य पोषक संबंध माना जाता है। ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। तो देखिए ये तो बात होगी कि इन्होंने क्या माना है कि जो आपके नट में कोई भी स्थायी भाव नहीं होता। ये शंकु सॉरी आपका जो भट्ट लोल्लट हैं, देखिए इनका मानने का मतलब क्या है कि भट्ट नट में ना होकर किस में होगा आपका वो स्थायी भाव, सॉरी रस किस में होगा, मूल जो पात्र है या ऐतिहासिक जो पात्र है उसमें होता है। आगे इन्होंने स्थायी भाव के साथ अलग अलग जो भाव हैं उनके उनके जो संबंध बताए हैं कि किसमें कौन सा संबंध माना जाता है। आगे है देखिए भट्ट लोल्लट के अनुसार रस की उत्पत्ति के क्या हैं, तीन इन्होंने तत्व माने हैं। तो देखिए रस की उत्पत्ति के जो तीन तत्व कौन कौन से हैं, कारण, कार्य और सहकारी कारण। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि कार्य, कारण और सहकारी कारण क्या हैं। तो देखिए सबसे पहला इसमें आता है आपका जो कारण है वो क्या है, विभाव। तो ये तो हम पहले ही पढ़ रहे थे कि जो रस उत्पत्ति के कारण क्या है, विभाव, और कार्य क्या है, अनुभाव, तथा जो सहकारी है, सहकारी कारण है वो कौन होते हैं, वो आपके संचारी भाव हैं। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है, ठीक है। तो इस तरीके से प्रश्न बन सकता है, भट्ट लोल्लट के अनुसार रस की उत्पत्ति के कितने तत्व माने हैं, तो वो हैं तीन, कारण, कार्य और सहकारी कारण। कारण का मतलब विभाव है और आपका जो कार्य है उसका मतलब अनुभाव है और सहकारी कारण का मतलब क्या है, संचारी भाव है। क्लियर है इतना? तो ये था भट्ट लोल्लट का उत्पत्तिवाद। ये मानते हैं उत्पाद्य उत्पादक संबंध। उत्पादक संबंध कैसे है ये देखिए, जैसे आपके पास जो पौराणिक पात्र से लेकर के आपका जो नट में वो मानते हैं कि वो उस पर आरोपण कर देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए जो इस मत की आलोचना श्री शंकुक इसके बाद आगे करते हैं, वो कहते हैं कि स्थायी भाव और आपका जो विभाव में उनमें उत्पाद्य उत्पादक संबंध नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? वो इसलिए कहते हैं कि जैसे आपका घड़ा है वो क्या है, वो उत्पाद्य है, और कुम्हार क्या है, वो उसका उत्पादक है। कुम्हार के अंत के बाद घड़ा नष्ट नहीं होता। मान लीजिए कुम्हार मर गया, लेकिन घड़ा तो नहीं मरेगा ना, घड़ा तो बंद वैसे ही रहेगा। तो इस चीज़ को लेकर के जो आपके भट्ट लोल्लट है उनके मत की आलोचना श्री शंकुक ने आगे की थी कि कुम्हार के अंत के बाद भी घड़ा नष्ट नहीं होता, लेकिन काव्य में विभावादि के अंत के बाद रस भी खत्म हो जाता है। तो देखिए जैसे ही आपके विभावादि जो कारण हैं वो खत्म हो जाएंगे तो आपका रस भी खत्म हो जाता है। तो ये मानते हैं कि इस तरीके से हम कह सकते हैं कि जो उत्पाद्य और उत्पादक संबंध इसमें कहना उचित नहीं है, ठीक है। तो ये चीज़ कौन मानते हैं, श्री शंकुक आगे मानते हैं। अब हम देख लेते हैं दूसरा जो इनका आ, आ, मत है, देखिए श्री शंकुक का अनुमितिवाद।
तो इसमें देखिए शंकुक क्या कहते हैं, तो शंकुक के अनुसार कारण रूपों, विभावों, कार्यरूप, अनुभावों व सहकारी रूप संचारी भावों के कारण ऐतिहासिक पात्रों में स्थित स्थायी भाव के अनुकरण से अनुकर्ता नट में अनुमति होने वाला रस कहलाता है। तो ये कौन मानते हैं? ये शंकुक मानते हैं। तो शंकुक का मानना क्या है, देखिए ये मानते हैं कि इसमें अनुमति मतलब अनुमान लगाया जा सकता है कि उसमें क्या है, रस है, किसमें, अनुकर्ता में या नट में। तो इस मत की भी आलोचना हो सकती है। तो जो आपके श्री शंकुक हुए हैं, देखिए इन्होंने भी हालांकि आपके जो भट्ट लोल्लट हैं उनकी ही भांति कोई ग्रंथ की रचना नहीं की या फिर उपलब्ध नहीं मिलता हमें, लेकिन जो मम्मट हुए हैं उन्होंने काव्य प्रकाश और अभिनव भारती ने अपने ध्वन्यालोचन में भी क्या किया है, उनके इस मत को उद्धृत करने की कोशिश की हुई है। ठीक है, तो ये क्या मानते हैं कि जो श्री शंकुक हैं इन्होंने रस के वस्तुगत और अनुभूतिगत दोनों प्रकार की इन्होंने इसकी व्याख्या की है। तो जो श्री शंकुक है देखिए उनके अनुसार नट में नायक के गुणों का अनुमान कर लेता है। तो सहृदय नट में क्या करता है, नायक के गुणों का अनुमान कर लेता है, परंतु यह अनुमान सामान्य लौकिक अनुमानों से अलग है। इसके लिए उन्होंने चित्र तुरंग न्याय का सहारा लिया है। तो ये बात मैंने आपको पहले ही बता दी थी कि जो श्री शंकुक हैं वो क्या मानते हैं, उन्होंने जो न्याय दर्शन का जो इनका दार्शनिक मत है उसके अंतर्गत इन्होंने चित्र तुरंग न्याय का सहारा लिया है। तो देखिए जो चित्र तुरंग न्याय का मतलब क्या होता है आपका, कि जैसे हम चित्र में देखते हैं कि आपका कोई जैसे घोड़ा क्या है, दौड़ रहा है, लेकिन वास्तव में वो क्या है, दौड़ता नहीं है, हम सिंपली उसका अनुमान ही लगा सकते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ कौन मानते हैं, श्री शंकुक मानते हैं कि जिस तरीके से नट जो है किसी पात्र का या किसी पौराणिक पात्र का अभिनय करता है तो वहाँ पर हम अनुमान करते हैं कि वो वही है और वही अनुमान के ज़रिए हमें रस की अनुभूति होती है, और इसीलिए इन्होंने माना है कि इसको अनुमान किया जा सकता है या अनुमितिवाद इसको कहा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए शंकु के अनुसार सहृदय नट में या नायक के गुणों का अनुमान करता है कि नायक कैसा था, उसमें कौन-कौन से गुण थे, ये सारी चीज़ें वो नट के ज़रिए ही देखता है और अनुमानित करता है, है ना। तो वैसे तो अनुमान के इन्होंने माने हैं चार प्रकार होते हैं, जैसे सम्यक हो गया, मिथ्या हो गया, संशय हो गया और सादृश्य हो गया। लेकिन शंकुक का जो अनुमान है वो इससे थोड़ा सा भिन्न माना जाता है। वो क्यों माना जाता है, क्योंकि इसमें इन्होंने क्या माना है कि जो आपकी अभिनय अनुभूति है वो ना तो मिथ्या ज्ञान है और ना ही संशय है और ना ही जो आपका वास्तविक है और ना ही सादृश्य है, परंतु यह क्या है, ये सामान्य प्रतीति आपके जो भेदों से क्या है, भिन्न माना जाता है। ठीक है, तो इसीलिए इन्होंने किसका सहारा लिया था, चित्र तुरंग न्याय का सहारा लिया था। और जैसे चित्र में घोड़ा जो है वास्तविक ना होते हुए भी घोड़े को जो हम कहने का निषेध नहीं कर सकते कि वो घोड़ा नहीं है, तो हालांकि वो क्या है, चित्र है, लेकिन फिर भी हम ये नहीं बोल सकते कि वो घोड़ा नहीं, वो घोड़ा ही है। तो इसलिए अनुमान ये लगाया जा सकता है, तो इसलिए इसको माना जाता है कि ये इनका जो प्रमुख रूप से इन्होंने किसको माना है, अनुमान को ही महत्वता दी हुई है। तो ये था श्री शंकु का अनुमितिवाद। आगे अब हम देख लेते हैं इसके पश्चात जो तीसरे महत्वपूर्ण जो आपके आचार्य हुए हैं भट्टनायक। तो भट्टनायक का जो इनका दार्शनिक मत था देखिए वो था सांख्य दर्शन, और इनका जो सिद्धांत है वो है आपका भुक्तिवाद। तो भट्टनायक ने कहा रस न तो प्रतीत होता है न उत्पन्न होता है। तो इन्होंने अपने से पूर्व जो दोनों इससे पहले के जो विद्वान हुए हैं उनकी आलोचना की है, और साथ ही साथ ये कहा न तो आपका रस क्या है प्रतीत होता है और ना ही वो उत्पन्न होता है, ना वो उत्पाद्य उत्पादक है मतलब, ठीक है, और ना ही उसकी अभिव्यक्ति होती है। तो इन्होंने अभिनव गुप्त का जो अभिव्यक्तिवाद है उसको भी नकारा कि रस की जो है अभिव्यक्ति नहीं होती है। तो लिखते हैं ये देखिए, रसो न प्रतीत प्रतीयते नोत्यद्य नाभिव्यंजते, ठीक है। तो इन्होंने काव्य में रस निष्पत्ति के कितने व्यापार माने हैं, तीन माने हैं। तो व्यापार का मतलब है क्रियाएं कितनी मानी इन्होंने, तीन मानी है मेनली, ठीक है। तो भट्टनायक है देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण नाम है ये, इनकी भी कोई हमें रचना वैसे उपलब्ध नहीं मिलती है। तो इनके जो विचार हैं वो भी अभिनव भारती और काव्य प्रकाश में ही मिलते हैं। तो मेनली आपने याद रखना है कि जो चार आपके ये रस निष्पत्ति के व्याख्याकार हुए हैं, इनके जो विचार हैं वो कहाँ पर मिलते हैं हमें, अभिनव भारती और काव्य प्रकाश में ही अधिकतर मिलते हैं, और उसी के आधार पर ही आगे हम इनको पढ़ते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो आपका भोगवाद है देखिए, जो भट्टनायक का, इसको भोगवाद भी कहा जाता है। तो इन्होंने काव्य में रस निष्पत्ति के कितने वो माने हैं, तीन इन्होंने माने हैं, तीन क्रियाएं। तो पहली ये मानते हैं आपका जो अभिधा। तो अभिधा के अंतर्गत कौन सा आता है आपका, देखिए काव्यार्थ की प्रतीति। तो देखिए काव्यार्थ की प्रतीति से आप क्या समझते हैं कि इससे शब्दार्थ का बोध होता है कि जो शब्दार्थ हैं उनका उनकी जानकारी हमें मिलती है, तो ये अभिधा के अंतर्गत माना जाता है, ठीक है। रस निष्पत्ति के ये तीन क्रियाएं हैं। तो दूसरी है इसमें भावकत्व, जिसको हम साधारणीकरण कहते हैं। तो भावकत्व से देखिए हम क्या समझते हैं, तो इस व्यापार के द्वारा क्या है आपका, जैसे विभाव, भाव, अनुभाव और व्यभिचारी के साथ साथ जो स्थायी भाव है देखिए ये एक तरीके से क्या हो जाते हैं, इनका साधारणीकरण हो जाता है। तो जब ये साधारणीकृत हो जाते हैं तो उसके उन उससे तात्पर्य क्या है? देखिए, साधारणीकृत होने से तात्पर्य आपका व्यक्ति विशेष से जुड़े ना होकर क्या है, अपने पराय के भाव से मुक्त होकर सामान्य हो जाना। ठीक है, तो ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। हालांकि साधारणीकरण के ऊपर हम आगे देखेंगे। तो यहाँ पर मैंने आपको ये चीज़ बता दी कि जो आपके भट्टनायक हैं ये क्या मानते हैं कि जो आपके रस निष्पत्ति के कारण कौन से माने जाते हैं या क्रियाएं कौन सी मानी जाती हैं, वो तीन हैं। पहली अभिधा, जिसके अंतर्गत हम शब्दार्थ का बोध होता है हमें, और दूसरा आपका भावकत्व, जब आपके विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी और स्थायी भाव क्या हो जाते हैं, किसके द्वारा, आपके भावकत्व व्यापार के द्वारा वो साधारणीकृत हो जाते हैं। ठीक है, उनका साधारणीकरण हो जाता है, तो वो किसके अंतर्गत आता है आपका, ये आपका भावकत्व के अंतर्गत आता है। और आखिरी है देखिए भोजकत्व। तो भोजकत्व का मतलब होता है भोग करना किसी चीज़ का, है ना। साधारणीकरण के पश्चात क्या होगा, जब हृदय आपके रजोगुण और तमोगुण जो है वो जो बुराइयां हैं या जो बुरी चीज़ें हैं उनका नाश करके जो सत्वगुण से भर उठता है, आपके अंदर सद्गुण सद्बुद्धि मतलब इस तरीके से विचार उत्पन्न हो जाएंगे, तो आपका जो क्या होगा, इस लोक की जो क्षुद्रताओं से परे आप जो है अलौकिक अवस्था में चले जाते हैं। ठीक है, तो ये कौन मानते हैं, ये आपके भट्टनायक मानते हैं कि जो अभिधा से आपको शब्द की प्रतीति होती है, उसके बाद आप साधारणीकृत कर हो, हो, हो जाते हैं। ठीक है, है ना। और आखिर में फिर भोजकत्व या रस का भोग करते हैं, और इसी तरीके से ये बोलते हैं कि रस को भोगा जाता है भोजकत्व के द्वारा ही। तो ये इन्होंने माना है कि रस का क्या होता है, साधारणीकरण होता है और उसको सिर्फ और सिर्फ भोगा जाता है। तो ये कौन मानते हैं, भट्टनायक मानते हैं। तो इनका जो आपका ये मत है, देखिए श्रव्य काव्य में इन्होंने तीन व्यापारों तथा दृश्य काव्य में जो नाटक है आपका उसमें इन्होंने आखिर के जो दो व्यापार हैं उनको इन्होंने महत्वपूर्ण माना है। तो ये चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण है इनके संबंध में कि अगर तो दृश्य काव्य की बात करें या फिर जिसको हम नाटक कहते हैं उनमें ये दो व्यापार मानते हैं। कौन कौन से, आपका भावकत्व और दूसरा भोजकत्व। भावकत्व क्यों है, क्यों? क्योंकि जब आप किसी नाटक को देखेंगे उसके साथ आप तारतम्य बिठाएंगे, उसका साधारणीकृत साधारणीकरण हो जाएगा। जब आप उस चीज़ को समझ जाएंगे अच्छे तरीके से, उसके बाद आपको रस की अनुभूति होगी, उसको आप भोगेंगे रस को। तो ये दो चीज़ें इन्होंने मानी है। किसके लिए, ये आपका श्रव्य काव्य के लिए ये दो। ठीक है, और अगर हम बात करें श्रव्य काव्य के लिए तो श्रव्य काव्य में इन्होंने जो तीन, ये तीनों हैं, ये तीनों किस में आएंगी, श्रव्य काव्य में आएंगी। जबकि आपके जो जबकि आपका जो दृश्य काव्य है उसमें सिर्फ दो ही आएंगी। तो ये था आपका भट्टनायक का भुक्तिवाद। तो इन्होंने माना कि जो रस है उसको भोगा जाता है। आखिर में अब हम जो अभिनव गुप्त का अभिव्यक्तिवाद है उसको देख लेते हैं। तो देखिए अभिनव गुप्त जो चौथे व्याख्याकार माने जाते हैं और आखिरी हैं, ये महत्वपूर्ण व्याख्याकारों में से एक माना जाता है इनका नाम। इनका कहना है कि रस वस्तुतः क्या है, अभिव्यक्त होता है। तो इन्होंने ये बात मानी है कि रस का क्या है, आपका अभिव्यक्त होता है और स्थायी भावना, जो स्थायी भाव भावना रूप से मन में गुप्त रहती हैं, जो विभावादि की सहायता से जागृत होकर जागृत होकर और पुष्ट होकर रस रूप में अभिव्यक्त होते हैं। तो ये मानते हैं अभिनव गुप्त कि आपके जो स्थायी भावना, स्थायी भाव भावना और रूप में क्या होता है, जो मन में जो गुप्त रहते हैं आपके जो भाव, ठीक है, जब वो विभावादि की सहायता से जागृत और पुष्ट हो जाते हैं, जो अन्य कारण हैं उनकी सहायता से पुष्ट हो जाते हैं, तो उस वक्त क्या होता है, वो रस के रूप में अभिव्यक्त होते हैं, बाहर निकलते हैं एक तरीके से, ठीक है। तो ये मानते हैं आपके अभिनव गुप्त की रस की क्या होती है, अभिव्यक्ति होती है। अभिनव गुप्त प्रत्येक मनुष्य सामाजिक को सहृदय मानने के पक्षधर नहीं है। तो ये इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण उपलब्धि या महत्वपूर्ण बात मानी जाती है। हो सकता है इसको परीक्षा में पूछा जाए कि अभिनव की किसके अनुसार जो प्रत्येक मनुष्य है सहृदय नहीं है। तो ये है आपका अभिनव गुप्त। ये मानते हैं कि हर कोई व्यक्ति जो है वो सहृदय नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि उसमें रसास्वादन करने में की शक्ति भी उसके पास होनी चाहिए। मान लीजिए कोई बुद्धिहीन विवेकहीन व्यक्ति है तो वो रसास्वादन नहीं कर सकता, उसके उसको उसके बारे में जानकारी ही नहीं होगी, तो इसलिए वो उसको समा क्या है, सहृदय मानने के पक्षधर नहीं है, ठीक है। तो आखिर में अगर देखा जाए कि जितने भी हमने अभी तक ये मत जो पढ़े, जो सिद्धांत पढ़े, उनमें से सबसे श्रेष्ठ जो सिद्धांत माना जाता है ये किसको माना जाता है, ये जो आपका अभिनव गुप्त का सिद्धांत है, देखिए जो अभिव्यक्तिवाद, इसको ही माना जाता है, ठीक है। तो ये सबसे बड़ी जो आपका सर्वश्रेष्ठ मत माना जाता है अभिनव गुप्त का। तो ये थे चार अलग-अलग व्याख्याकार, उनकी जो परिभाषाएं थी और उनकी जो महत्वपूर्ण बातें थी, जो महत्वपूर्ण तथ्य इनसे जुड़े हुए थे, वो मैंने आपके बीच में रख दिए हैं। आई होप आप लोगों को समझ आ गया होगा कि कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ से महत्वपूर्ण हैं। तो बहुत बार तो यहाँ से प्रश्न इस तरीके से ही पूछा जाता है कि जो आपका ये जितने भी वाद हैं, चाहे उत्पत्तिवाद या रूपवाद, लगभग एक साल या एक परीक्षा को छोड़ के ये प्रश्न हमेशा ही पूछा जाता रहा है मिलान के लिए, या फिर इनमें से सिंपल पूछ लिया जाता है कि अनुमितिवाद का संस्थापक या फिर किसका सिद्धांत है, इस तरीके से इस प्रश्न को पूछने की संभावना रहती है। लेकिन इसके अलावा आपको और चीज़ों की भी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है जब आप यूजीसी नेट की परीक्षा में जा रहे हैं, क्योंकि डे बाय डे हम देखेंगे साल दर साल जो है यूजीसी नेट की परीक्षा का जो पैटर्न है वो थोड़ा और टफ होता जा रहा है लेवल इसका, ठीक है। तो ये थे दोस्तों आज के जो आपका Ras nishpatti के संबंध में पूरा का पूरा लेक्चर। अगर इसमें आपको कुछ एक भी डाउट्स हैं या फिर कहीं मुझ पर मुझसे कोई गलती हो गई हो तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कह सकते हैं। फिलहाल आज के लिए इतना ही। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के बीच में शेयर कीजिए और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो फिर मिलेंगे नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए शुक्रिया। जय हिंद।